नमस्कार में गौरी आप सभी का स्वागत है देख रहे हैं आपसी न्यूज भारत वक्त हुचका है न्यूज बुलिटिन का बुलिटिन में हम दिखाएंगे हर दोई में कैसे गंगास नान कर वापस लोट रहे बंदर की मौत हुई और ललतपूर में कैसे डांस दिवाने शो में डुतिय स्थान प्राप्त करने पर युवान शुस्तेन का हुआ स्वागत साथी दिखाएंगे राइबरेली में कैसे जमीनी विवात के चलते आधा दर्जन दबंगों ने मा बेटी पर कर दिया जान लेवा हमला तमाम खबरों पर करेंगे विस्तार से चर्चा चतरपर जिले के राजनगर विकासखंड में एक गाउं पिपट ऐसा है जहां कई सालों से पानी की समस्या बनी रहती है पूरे गाउं में एक हुआ है जो गर्मियों में पूरी तरीके से सूप जाता है हैंड पंपों की गोई विवस्ता नहीं है गाउं के लोग एक एक बाल्टी पानी के लिए पंप पर घंटों इंतजार करते रहते हैं मैलाएं सभी काम छोड़कर केवल पानी भढ़ने के लिए खड़ी रहती है और छात्राएं पढ़ाई बंद करके केवल पानी ही भढ़ती रहती है गाउं वालों का कहना है कि समस्या 15 से 20 सालों में पिपट गाउं में बनी हुई है प्रिशासन इस ओर कोई ध्यान नहीं देता है इस विश्ण में गाउं के लोगों का क्या कुछ कहना है आईए आपको सुनवाते हैं दिक्कत कब से अब लोगों को आपकी इस दिक्कत को सरकार कोई सुनने के लिए यहां पर सरकार की लोग आप ठोटे तक मूर्दकाशी रहे कायम भरत होते हैं यह जुश्ण बहुत तक महना हैं कैसे पॉप ह का ऑप ही पानी की जैसे अब ही हमने कुगा है देखा है तो आपके जो पिपटकाओं का कुगा है फिर कैसे बरती है अब लोग पानी एक बोर है उसमें थोड़ा सा पान नहीं है तो रुक रुक के आता रहता है लोग अपनी लाइन लगा कर भरते रहते हैं पूरे दिसे क्लेक्टर साफ से क्या मांग करना चाहेंगे आप क्लेक्टर साफ से यह अनरूद करना चाहते हैं कि यदि एक महा के लिए टेंकर लगवा दें गाओं में तो पीने की पानी की बहुत थावश्चा पंचाद के दौरा है क्या नाम है आपका महंद्रदी क्या समस्था आप लोगों को गाओं में गाओं में जी एक इसल पानी क मिलता है कोई तुने वाला भी नहीं कि हम जो अपके कुग देख रहा है यह को सूख गया है तो यह इसमें पानी इसका में अपानी यह यह फा enthusiasts इसे हम पानी की समस्था साथ बिठा आख कर वक्षिद सरकार पानि की पाटनी सर्कार कर वादी सरकारों करूय का नाम ही ख़बर हर्दोई से जह माधोगन विकासखन के गाउं मुडिया खेडा में गुरुवार को बुद्ध पुर्णिमा के दिन गंगा इसनान कर लोटा काले मूँ वाला बंदर चाननी के पेड़ पर बैठा था शिक्रवार को पेड़ से गिर कर उसकी मौध हो गए ग्रामेडों के बीज गंगा इसनान कर हुई मौध को लेकर आस्थाओ मड़ पड़ी पास के प्राचीन धार्मे के स्थल कबीरा बाबा परिसर में गड़ा खुदवाया और पक्की समाधी बनाकर बंदर के पार्थिव शरीर को रखकर पूजा अर्चना के गाउं के आचारी सुरेख्षतेवारी सहित प्रधान प्रतेने धी रमेश पाल, मुकेश गुपता, संतराम कश्रप, बालक राम यादो, बबलु गुपता, शाम बिहारी मिश्रा, चौधरी यादो, संदीप कश्रप, मोहन पाठक, उजागर, सर्जु कश्रप, सुनील कश भन्नु कश्रप, चागिश्वर प्रदीप, राम नरेश यादो, विनोत कुमार, मंचाराम, बसीराम, कश्रप, शंकर, संतोष, पंकच कुमार, विनोत कुमार, आधी ग्रामीडों ने मंदर बनाने का निर्नाई दिया है ग्रामीडों ने बता है कि भले ही लोग गंगायस्नान को लेका रास्था का विश्र न मानते हों, पर आधा दैजन करीब अधिक काले मूँ वाली बंदर दश्रकों से नामीशारे ने धाम से चल कर, हर पोर्डिमा वा अमावस्या के दिन पवित्र नदी गंगायस्नान के ल ग्रामीडों के बारे में लोगों को सूचना हुई तो अंतिम दर्शन के लिए ग्रामीडों के भीड इकठा हो गई, समाधी देने के बाद ग्रामीडों ने सावज़ण इक तौर पर चंदा इकठा कर मंदर बनाने की यूजना बनाई है, लोगों की माने तो गाउं में बा क्या हुआ यहां कैसे बंदर की उम्रत हुई जो बंदर नहाके बंदर नहाके आया चैनल करके हां हुआ हुआ है इक बाद में सबेरे बैठो रहाई जार पर उपर दिरवा पर और वह वत रहाई आसोई भी दिरो पाथ ती आत महिया दुइचारी वही की आई गई चांदी कि और पकन नाइप आई से नीचे गिरो मरोई गिरो कुछ लोग बदा रहे गाँवाले कि बंदर गंगाजी नहाने जाता था क्या है इस विचफ़े नहाने नहीं गया नहाके आया है कल पुरूनमासी नहाके आता था तब यह बाग में यह छे के लिए अगाजी दर से जाता था इतर हर पुरुण मासी को आता है और काफी दिन से जाता है कि इसमें बंदर आते हैं पहले चार लोग आते थे और यह पता नहीं मतलब तीन कहीं फूट गए दर उधर हो गए क्या हुआ क्या नहीं अब अकेला पेंड के उपर बैठे थे सुबह टाइम था यह नींद के भरी में मतलब इनका शरी जो था वो डिस्बैलंस हुआ डिस्बैलंस के कारण यह नीचे आगर गिरे इसी कोपड़ गाओं में सब गाओं निवासी सब लोग सहमत होके इनका यहां जो है मंदिर का निर्माड कराया जारा हर्दोई से सीनियू समवादा था जीते इंद्र की रिपॉर्ट कबर ललितपुर से यह जहां संपूर्ण भारत में ललितपुर का नाम रशन करने वाले यवांज सेन के ललितपुर आगमन पर ललितपुर वासियों ने उनका भावे स्वागत किया डांस दिवानी शो में द्वितेर स्थान प्राप्तकर संपूर्ण देश में जनपत के गौरों को बढ़ाया है। छोटी से उम्र में अपनी परिवार के साथ साथ जनपत का नाम रोशन किया है। एक खास बात लिटल मास्टर युवार्श सेन के साथ देखिये हमारे समवाद विकास सोनी के साथ। युवान सेन कहां रेते हो? लवुटपूर现 क्या नाम पापा का? पिर्मद तो न से सिखा आपना डांस सब्रक्राइब कितर स्सेर सिगर wait कशले की किकिर बात कर दो साल करते हैं do जो सालrations के आप शहां कर पैसा से बांब भारत के सभी बच्चे आए हुए थे और आपको बच्चों के साथ तो क्या आपको लग रहा था बच्चों के सार कंपोटिशन पर? मैं जीतूंगा मैं जीतूंगा कौन-कौन कहा कहा कौन-कौन से स्टेट से बच्ची आये थे? ये नहीं बता कोई दोस्त बना? नई कौन से गान अच्छा लगए? किस गाने पर आप लगए? यूराज बना यूराज बना किस गाने आपको अच्छे लगए? जिस गाने पर डांस करते है? सारे किस के सामने जज़ बैठे हो ये बठ थे? कौन-कौन से ज़च बैठे थे? बाजरी मेर को स्नी दियर किया है? कौन से इस्थान के पर आपकिया है? हम्ही है आप ही बनार है? आप ही बनार है? जूनियर बनार है? और वहीं पर ललिपूर के तुबन मंदिर प्रांगड में आया है दर्शन करने के लिए कैसा मैसुष कर रहे हैं सबी बेंट वाजी के साथ आपके साथ चल रहे हैं अच्छा मैसुष कर रहे हैं जाएंगे डांस के बारे में कोशुष करेंगे तो पड़े अच्छा मैसुष कर रहे हैं कि आपको क्या मैसुष हो रहा है मैसुष मतलब खुशी इतनी है कि मतलब बता नहीं सकते कितनी खुशी है तो उसके क्या नाम है आपका बहुत अच्छा लग रहा है कि हमारा बच्चा आगे तक गया है और हम तो सब करेंगे कि सारे बच्चों को यसी सिकाओ और आगे बढ़ाईए क्या नाम है आपका आप प्रेनर है क्या आपको लगा तो कब आपको लगा कि हाँ ये बच्चा कुछ कर सकता है नाम को और जाता वहां और यहां की सब कहाने की सकते है और मजेशिक का उस यह उसी कने नामा की तक मुझिथा है और जाना कि क्या कहना है उसका डांस की पिटी बड़ा है अलग-अलग राज्य में अलग-अलग सरनेम से लोग आते हैं जिस समाज के लोगों को पहचान करने में दिक्कत होती है अलग-अलग राज्य में आरक्षन भी मिलता है कहीं कहीं तो समाज के लोगों को सामान्य वर्ग में भी रखा गया है ऐसे में समाज के लोगो अशोग भगत मंगल हाजदा, बलराम दुबे प्रदीब जैस्वाल, रभी काली शंकर भगत, सुनील भगत राजेश, उत्तम भगत ओम प्रेकाश उपस्थित्थे पाकुर से सीन्यू संभादाता पंकज भगत की रिपॉर्ट राइबरेली में पारिवारिक जमीन विबात के चलते, आदा दर्जन दबंगों ने मा और इसकी गर्वती बेटी पर हमला कर दिया, बता दे दबंगों के हमले में जहां मा गंभी रूप से घायल हो गई, वहीं बेटी का गर्वपात हो गया मामला हुचाहर कुत्वारी शेत्र के खरॉली गाव कहे जहां पारिवारिक जमीनी विबात के चलते, आदा दर्जन से अधिक दबंगों ने बुजर गोमती देवी और उसकी गर्वती बेटी से जम कर मार पीट की, दबंगों के हमले में जहां मा गंभी रूप से घायल हो वहीं बेटी का गर्वपात हो गया, थाने में सुनवाई ना होने से नाराज पेड़ित महिला होने पुलिस अधिक्षक से न्याय की गुहार लगाई है पाँ आज मिमारे ने हमको मिले को मा बेटी का मारा है मा बेटी का बेटी की तब यह दिखता है पेट में बच्चे थे वो खराब होगा पाच महीना का पिनिकेशन दिया हम लोग बढ़ भरती रहे नहें और लोग जाओं है है अलेंबूलेंस में बैठा दीने और फिरी अब जाओं समाझ के गए हुए हमारे लगे होगे अवे मुक्दमा भीहान वे फिलिकेशन पटुआ वा कुछ नहीं भावा थाने गई थी तो क्या थान है नहीं गान अपिलिकेशन भेजा है वो गाउं में सो नंबर बोलाया है राइवरेली से सी न्यूस अंबादा था देव राज की रिपोर्ड फिलाल के लिए न्यूस बुलेटिन में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं सी न्यूस भारत